नमस्ते, वेलकम ऑल ऑफ यू। ये जो आज की हमारी क्लास रहेगी इसमें बोर्ड का, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का जो नमूना प्रश्न पत्र है इसका हमने जो सॉल्यूशन किया था खंड अ का, जिसमें हमने ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस और रिक्त स्थान वाले देखे थे, लेकिन इसके जो अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है उनका सॉल्यूशन बाकी रह गया था। तो आज के इस वीडियो में मैं दोस्तों आपको उसी अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों का सॉल्यूशन करवाऊंगा। हिंदी अनिवार्य का ये पेपर है क्लास ट्वेल्थ के लिए। तो आइए शुरू करते हैं और फटाफट से देखते हैं, इसका सॉल्यूशन कर लेते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो रिक्त स्थान है यहाँ तक तो हम कर चुके थे, ये दूसरा प्रश्न हमने कंप्लीट कर लिया था, लेकिन रिक्त स्थान वाले हैं ना, इसका वीडियो आपने देख लिया होगा पहले। और अब हमारे यहाँ लिखा हुआ तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों के उत्तर एक पंक्ति में दीजिए। तो मैं आपको यहाँ पे लिखित आंसर सबके बता देता हूँ और इसके PDF आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगी। हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आप मुझे अपना नंबर और अपना नाम और अपना डिस्ट्रिक्ट लिख करके मुझे मैसेज कर दीजिए। मेरा नंबर मैं आपको अभी प्रोवाइड करा दूंगा। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे मैं लिखित आपके जो सारे के सारे जो प्रश्न हैं इनके लिखित आंसर आपको प्रोवाइड कराता हूँ। लिखा है कि निम्नलिखित पारिभाषिक शब्दों के अर्थ लिखिए, जैसे कोरम का अर्थ क्या होता है, है ना, उसके बाद पैक्ट का अर्थ क्या होता है, उसके बाद यहाँ पे लिखा परिसंघ है, फीचर का प्रारंभ कैसा होता है, कवि बनने के लिए लेखक आनंद यादव ने किसे अपना गुरु बनाया। तो ये सारे के सारे जो प्रश्न हैं इसका आंसर हम यहाँ पर देखते हैं। तो PDF ये जो इस जो आंसर की जो PDF है इसको ये आपको हमारे ऐप में भी मिल जाएगी। हमारा ऐप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं डाउनलोड करके। और साथ ही साथ हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसे आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर से भी आपको मिल जाएगी। और इसके अलावा हमारा जो व्हाट्सएप ग्रुप है वहाँ पर भी आपको ये PDF मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि पहला प्रश्न लिखा हुआ है, पहला प्रश्न लिखा हुआ है निम्नलिखित अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तीसरे का पहला है कि पारिभाषिक शब्दों का अर्थ बताइए। तो पहला पारिभाषिक शब्द है कोरम, है ना, Q U O R U M। पारिभाषिक शब्दों का प्रश्न आएगा आपके एग्जाम में। तो कोरम का अर्थ होता है गणपूर्ति, ठीक है, याद रखिएगा, कोरम का अर्थ है गणपूर्ति। दूसरा है पैक्ट। पैक्ट क्या है, पैक्ट का अर्थ क्या होता है, तो पैक्ट का अर्थ होता है समझौता। पैक्ट यानी समझौता, जैसे गांधी इरविन पैक्ट है ना, गांधी जी और इरविन के बीच में पैक्ट हुआ था ये। और कोरम का मतलब मतलब होता है गणपूर्ति, यानी किसी भी मीटिंग के लिए, किसी बैठक के लिए जो एक निश्चित संख्या होती है उसका कुछ अनुपात उस बैठक में अगर उपस्थित होता है तो वो गणपूर्ति मानी जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है परिसंघ शब्द के लिए पारिभाषिक शब्द बताइए। परिसंघ का क्या अर्थ है, मतलब इंग्लिश में इसे क्या कहते हैं। तो दोस्तों इसका सही जवाब रहेगा कॉन्फेडरेशन, है ना, C O N F E D E R A T I O N, confederation का मतलब होता है परिसंघ। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है फीचर का प्रारंभ कैसा होता है। अगला जो आपका प्रश्न है बोर्ड का कि फीचर का प्रारंभ कैसा होता है, तो आप लिखेंगे कि फीचर का प्रारंभ जो है वो रोचक होता है, भाषागत सौंदर्य से युक्त होता है, घटना की सत्यता से परिपूर्ण, सरल, सहज और स्पष्ट एवं बिंबात्मक होता है।
नेक्स्ट प्रश्न है आपका कि कवि बनने के लिए लेखक आनंद यादव ने किसे अपना गुरु बनाया? तो आपको पता होगा कि लेखक आनंद यादव जब स्कूल जाने लगा और स्कूल जाने के बाद धीरे धीरे शुरू में तो उसे काफ़ी परेशानी हुई थी, वहाँ पर लड़के उसे चिढ़ाते थे, परेशान करते थे, और लेकिन बाद में क्या हुआ कि उसकी रुचि जागृत हुई कविता में और वो अलग अलग जगहों पर कविता लिख लिख करके याद करता था। और फिर उसने क्या किया कि कवि बनने के लिए कवि बनने के लिए लेखक आनंद यादव ने मराठी के जो शिक्षक थे न वा सौंदलगेकर, इनको इन्होंने अपना गुरु, आनंद यादव ने इसे अपना गुरु जो है वो इनको बनाया था। नेक्स्ट प्रश्न है अगला अगला प्रश्न है कि यशोधर बाबू ने किशनदा के गांव चले जाने के बाद कौन कौन सी परंपराओं का पालन किया था? तो इसका उत्तर है कि जब किशनदा गांव चले गए थे तो उसके बाद यशोधर बाबू ने दफ्तर से मंदिर जाना, मतलब सीधे ऑफिस से कार्यालय से जब छूटते थे तो सीधे मंदिर जाना, उसके अलावा सुबह की सैर पर निकलना, पूर्णिमा के दिन लोगों को घर पर बुलाना, रामलीला के दौरान तैयारी करने के लिए अपने घर का एक कमरा उनको दे देना आदि परंपराओं का पालन जो है वो इन्होंने किया था। दोस्तों आ, मैंने आपको बताया कि अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं, जैसा कि हमारे साथ पूरे राजस्थान से अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से काफ़ी स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, तो आप मुझे अपना नाम और अपना डिस्ट्रिक्ट लिख करके मेरे इस नंबर पर मुझे मैसेज कर दीजिएगा। मेरा नंबर है nine zero seven nine six double two nine eight nine. वहाँ पर आपको मिलेगी PDF और इसी के साथ वहाँ पर एग्ज़ाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और हमारी जो लाइव क्लास होती है एवरी डे शाम को साढ़े आठ बजे, उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलेगा। और लाइव क्लास जरूर ज्वाइन करिए, जहाँ पर हम अलग अलग सब्जेक्ट पढ़ते हैं अलग अलग अल्टरनेटिव डेज़ में, जैसे हिंदी कंपलसरी, इंग्लिश कंपलसरी और हिंदी साहित्य। इसी के अलावा हम वहाँ पे हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और ज्योग्राफी, तो ये सब्जेक्ट पढ़ते हैं लाइव क्लास में, एमसीक्यूज़ करते हैं। जरूर ज्वाइन करिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि वो भी आप हमारे साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ करके और अपनी तैयारी को जो है वो अंतिम स्टेज तक पहुंचा सके। बोर्ड एग्जाम 2023 तक दोस्तों हम साथ में रहेंगे और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। आइए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि डायरी के पन्ने पाठ के आधार पर एन के प्रकृति प्रेम का वर्णन कीजिए। दोस्तों हम कर रहे हैं आपका मॉडल पेपर, जो कि बोर्ड का आपका मॉडल पेपर है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये जो भिन्न भिन्न प्रश्न है, जैसे किसंदा वाला अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, जैसा कि हमारा सॉल्यूशन जो वो रह गया था हम यहाँ पे कर रहे हैं। डायरी के पन्ने पाठ के आधार पर एन के प्रकृति प्रेम का वर्णन कीजिए। एन मतलब एनी बिसेंट है ना, उसके प्रकृति प्रेम का वर्णन आपको यहाँ पर आ, करना है। एन फ्रैंक है ना, एन एन फ्रैंक जो डायरी लिखती है, एन फ्रैंक के आ, उसके प्रकृति प्रेम का वर्णन करना है। यशोधर बाबू अपने बच्चों और पत्नी से क्या चाहते हैं? सिंधु घाटी सभ्यता के दो महानगर मोहन मोहन जोदड़ो हड़प्पा से प्राप्त नर्तकी और कवि निराला के अस्थिर सुख पर दुख की छाया, जाति प्रथा को श्रम विभाजन का ही एक रूप न मानने के पीछे अंबेडकर के क्या तर्क है। तो ये जो है यहाँ पर हम कंप्लीट सॉल्यूशन कर रहे हैं और बाकी का जो सॉल्यूशन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, जो खंड ब है इसका सॉल्यूशन भी आपको मिलेगा, कंप्लीट पेपर का सॉल्यूशन मिलेगा। और इससे पहले के जो ऑब्जेक्टिव टाइप के जो क्वेश्चंस थे वो हमने पहले ही सॉल्यूशन कर लिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, उस प्लेलिस्ट में जा, जा, जा करके और आप वहाँ से बोर्ड एग्जाम 2023 की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको वो वीडियो मिल जाएगा, वहाँ से आप इस कंप्लीट सॉल्यूशन को देख सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा हमने हिंदी अनिवार्य के मॉडल पेपर्स बनाए हैं, वो हमारे ऐप में मिल जाएंगे आपको। पूरे के पूरे 10 मॉडल पेपर्स मिनिमम से मिनिमम चार्ज पर मात्र 20 रुपए में, मात्र 20 रुपए में पूरे के पूरे 10 मॉडल पेपर, यानी एक पेपर के मात्र 2 रुपए। तो आप वो जो कंप्लीट जो according to latest and new syllabus आप अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारा ऐप डाउनलोड करके वहाँ से आप ये दसों दस मॉडल पेपर प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों एक बार फिर से चलते हैं सॉल्यूशन की तरफ और नेक्स्ट जो अगला हमारा उत्तर है वो देखते हैं। प्रश्न है कि डायरी के पन्ने पाठ के आधार पर एन के प्रकृति प्रेम का वर्णन कीजिए। तो प्रकृति के विषय में एन का मानना था कि प्रकृति अपने संपूर्ण सौंदर्य को बिना भेदभाव सब में वितरित करती है, समस्त लोगों को समान भाव से जो है वो उसका वितरण किया जाता है, प्रकृति ऐसा करती है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों अगला कि यशोधर बाबू अपने बच्चों और पत्नी से क्या चाहते थे? तो आप लिखेंगे इसका उत्तर कि यशोधर बाबू अपनी पत्नी और बच्चों से स्वयं का सम्मान करवाना चाहते थे। वो चाहते थे कि बच्चे और पत्नी उनका सम्मान करें, उनकी बात मानें और साथ ही साथ सभी बात में उनकी राय ली जाए, बच्चे अपना वेतन ला करके यशोधर बाबू को दें, ये सब जो है वो चाहते थे। ये सारी चीज़ें यशोधर बाबू चाहते थे उनकी पत्नी और बच्चों से। नेक्स्ट प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के दो महानगर कौन कौन से हैं? तो इसका उत्तर है सिंधु घाटी सभ्यता के दो महानगर हैं, एक तो मोहनजोदड़ो और दूसरा हड़प्पा। जैसा कि इतिहास जिसका विषय है तो इतिहास वाले जो स्टूडेंट हैं उनका पहला ही पहला चैप्टर है सिंधु घाटी सभ्यता, ईंटें मनके और अस्थियाँ, तो उन लोगों को तो अच्छी तरह से पता है, पर हिंदी का जिनका सब्जेक्ट है और हिस्ट्री जिनका नहीं है तो वो लोग भी याद करिएगा। पहला है मोहनजोदड़ो और दूसरा है हड़प्पा। मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे, हड़प्पा रावी नदी के किनारे। अगला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो हड़प्पा से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति किस राष्ट्रीय संग्रहालय में रखी गई है? तो आंसर लिखेंगे कि मोहनजोदड़ो हड़प्पा से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति दिल्ली के राष्ट्रीय संग्रहालय में रखी हुई है। अगला प्रश्न है, कवि निराला ने अस्थिर सुख पर दुख की छाया किसको कहा है? तो इसका आंसर लिखेंगे कि क्रांति और विनाश की आशंका को अस्थिर सुख पर दुख की छाया कहा है।
नेक्स्ट प्रश्न है, जाति प्रथा को श्रम विभाजन का ही एक रूप न मानने के पीछे अंबेडकर का क्या तर्क है? तो आप लिखेंगे कि अंबेडकर का मानना है मानना है कि ऐसा विभाजन, यानी जो श्रम विभाजन के आधार पर जाति प्रथा का जो विभाजन है वो श्रम विभाजन का एक अंग नहीं है, तो इसलिए क्योंकि ऐसा विभाजन अस्वाभाविक है एवं मनुष्य की रुचि पर आधारित नहीं है, इसमें व्यक्ति की क्षमता का विचार किए बिना उसे वंशागत पैसे से बांध दिया जाता है। तो ये हमने किया है सॉल्यूशन खंड अ का, और खंड अ का कंप्लीट सॉल्यूशन हमने हिंदी का कर लिया है। इसी प्रकार से हमारे जो दूसरे जो सब्जेक्ट है जैसे हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस है, हिंदी कंपलसरी, इंग्लिश कंपलसरी, वो जो मॉडल पेपर्स हैं बोर्ड के, उन मॉडल पेपर्स का कंप्लीट हम सॉल्यूशन करेंगे। और इस पेपर का जो खंड ब है, इसका खंड इस खंड ब का जो सॉल्यूशन है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।